Dear student, आज हम इस वीडियो में 12th class bihar board का जो 2023 में एग्ज़ाम होने वाला है उसके इम्पॉर्टेंट समरी को देखेंगे। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देख लिए और जो समरी हमने बताया है उसको आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लिया तो आपके एग्ज़ाम में वही समरी पूछा जाएगा। तो आप बिल्कुल ये निश्चित हो जाइए, आपको ये वीडियो देखने के बाद वही समरी पढ़ना है जो मैंने आपको इस वीडियो में बता रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप मेरी बात क्यों मानेंगे कि जो मैं समरी बताऊंगा वो इम्पोर्टेंट होगा, वो आपके एग्ज़ाम में आएगा। तो मैं आपको कुछ यहाँ पे बात बता रहा हूँ, तो पहले वीडियो को एक मिनट देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको वीडियो के मेन पार्ट पे आऊँगा। ठीक है, तो 2022 में, 2021 में, 2020 में मैं हर साल गेस करता हूँ। तो समरी पिछले साल भी मैंने गेस किया था, उसका वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। बिल्कुल टू द पॉइंट सारे जो मैंने बताए थे समरी वही आपके एग्जाम में आए थे। और सिर्फ समरी ही नहीं, मैंने essay, letter, application, line explanation सारे गेस किए थे, तो आप जाकर उसको चेक कर सकते हैं। ये मैंने आपको कम्युनिटी पोस्ट में यूट्यूब पे डाला था, उसका ये स्क्रीनशॉट है। और मैं आपको बता दूं, आ, मैं 2013 से पढ़ा रहा हूं, तो मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इस फील्ड में, इसलिए आप हम पे भरोसा कर सकते हैं। दूसरी बात, मैंने ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मीडियम में पढ़ाया है, तो आपको यहाँ पे किसी भी तरह का ऐसा प्रॉब्लम नहीं होगा कि जो मैं बताऊँ वो आपको ना आ पाए आपके एग्ज़ाम में। और प्रीवियस ईयर्स जो क्वेश्चन होता है, जो आपके एग्ज़ाम का, आपके एग्ज़ाम के लिए मेन रोल अदा करता है, आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, वो काफ़ी, अ, प्रीवियस ईयर्स पे बेस्ड होते हैं। तो मैंने प्रीवियस ईयर्स के जितने भी क्वेश्चन हैं 2009 से लेकर आज तक 2022 तक जितना भी एग्ज़ाम हुआ है, सारे पेपर को अच्छे से एनालिसिस करके मैं आपको ये वीडियो को बता रहा हूँ कि बिहार बोर्ड का समरी पूछने का पैटर्न क्या है। उसके बाद मैं आपको बताऊं तो मॉडल पेपर जो बिहार बोर्ड निकालता है, इस बार भी निकाला है आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स के लिए, तो उस मॉडल पेपर को भी हम लोग एनालिसिस करते हैं और हर साल एनालिसिस करके ये सारे चीज़ें बताते हैं। तो काफ़ी एक्सपीरियंस हो जाता है हर बार एनालिसिस करने के बाद कि कौन सा समरी आएगा और कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अपना तो एक्सपर्ट है, है ही इंग्लिश में, आपको पता होगा। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले अब यहाँ से स्टार्ट होता है वीडियो का मेन पार्ट, तो ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यहाँ पे मैं वीडियो के दौरान कुछ ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो आपको याद रखने होंगे, तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे।
तो सबसे पहला ये 2023 में जो एग्ज़ाम होगा बिहार बोर्ड का twelfth class inter class inter का, उसका इंग्लिश का मैं समरी बता रहा हूँ। और ये आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों तरह के स्टूडेंट के लिए होगा। तो आप कमेंट में बार-बार पूछते हैं, हर बार ऐसा होता है कि बच्चे पूछने लगते हैं कि आर्ट्स के लिए बता रहे हैं सर कि साइंस के लिए। तो मैं आपको बिल्कुल यहाँ पे ऊपर ही लिख रखा हूँ कि आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों के लिए बता रहा हूँ, और बिल्कुल जो बताऊँगा ना वही आएगा। तो ध्यान से इस बात का ख्याल रखिए। आपको पता होगा आर्ट्स का अलग पेपर आता है और साइंस और कॉमर्स का अलग आता है, तो दो पेपर होते हैं। तो तीनों फे-, जो है ना स्ट्रीम का स्टूडेंट, वो ध्यान से सुनिए, तीनों के लिए इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको तीन समरी दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ये आपका प्रोज सेक्शन, आपको पता है रेनबो में प्रोज पढ़ना है और पोएट्री पढ़ना है। तो प्रोज सेक्शन का मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो इस साल आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ये तीनों स्ट्रीम में आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स में यही तीन ऐसे समरी है। आप देख लीजिएगा, यही तीनों में से आपके एग्जाम में समरी पूछा जाएगा प्रोज सेक्शन से। पहला समरी है अ पिंच ऑफ स्नफ, काफ़ी मज़ेदार कहानी है, आपने पढ़ा होगा। The earth, ये भी काफ़ी अच्छा है। और द आर्टिस्ट, तो आपने बहुत अच्छे से पढ़ा और मज़े लिए हैं इस कहानी, इन कहानियों का। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, आपको क्या करना है ना कि ये तीन समरी को प्रिपेयर करके इसको याद करके ही जाना है, लिख कर देख लेना है। ये तीन आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट समरी हैं प्रोज से, ठीक है। अगर इसके बाद अगर आप और याद कर सकते हैं, आप में और जिज्ञासा है, या फिर आप काफ़ी सेफ जोन में जाना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे दो प्रोज के और समरी दे रहा हूँ, अ मैरिज प्रपोजल और how free is the press. यानी आपके कुल मिलाकर फाइव समरी प्रोज से हुए, तो आप पाँच कंप्लीट करके जाइएगा प्रोज सेक्शन से। एक बार मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ, ये ऊपर के जो तीन बताया ना, यही तीन से आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ। लेकिन बहुत से बच्चे कहते हैं तीन से कैसे और मैं कर लूँ सर, तो दो और नीचे दे रखा है, तो ये पाँच आप करके जाएंगे। और जो थोड़ा म-, मतलब कि समझते हैं या फिर उनको समझ में आती है तो वो तीन कर लेना एनफ, बिल्कुल मोर देन एनफ बता रहा हूँ। ऊपर के तीन समरी प्रोज के कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं पोएट्री सेक्शन में। तो पोएट्री सेक्शन में ठीक उसी तरह से मैं आपको तीन यहाँ पे पोएट्री का बता रहा हूँ, इसको समरी पढ़ के जाना है। पहला है now the leaves are falling fast, काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोएम है, आपको पता होगा, बहुत सारी अच्छी चीज़ें इसमें बातें पोएट ने की है। और दूसरा है माई ग्रैंड मदर्स हाउस, फिर से ये काफ़ी अच्छा पोएम है। और तीसरा स्नेक। ये तीन ऐसे पोएम हैं जो आपके एग्जाम में ये तीनों स्ट्रीम के स्टूडेंट के पेपर में समरी में पूछा जाएगा पोएट्री सेक्शन से। तो ये तीन ध्यान से फिर से सुनिएगा, ये तीन में से ही आएगा, हंड्रेड परसेंट बात कर रहा हूँ, बिल्कुल यही तीन से आएगा। फिर से अगर आपको और ज़्यादा पढ़ना है और ज़्यादा सेफ जोन में जाना है तो दो और बता रहा हूँ, यानी पाँच प्रोज से मैंने बताया और पाँच पोएट्री से। तो यहाँ पे एन एपिटाफ और द सोल्जर, इसे भी कंप्लीट करके जाना है। अब मैं आखिर में कुछ बातें और बता रहा हूँ, ज़्यादा आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आप भरोसा तो करिए। इतने सालों से पढ़ा रहा हूँ ना, तो तीन समरी प्रोज से और तीन पोएट्री से ये करके जाइए। और लास्ट में एक जैकपॉट बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो, एक इम्पॉर्टेंट बात। ये जो शुरू के हैं ना, ये शुरू का जो समरी है अ पिंच ऑफ स्नफ, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उससे कम इम्पोर्टेंट द अर्थ, उससे कम इम्पोर्टेंट द आर्टिस्ट. मतलब मैंने इस तरीके से सजा रखा है, ठीक है। जो सबसे पहले लिखा है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, उसके बाद, उसके बाद, तो ऐसे तो तीन इम्पोर्टेंट है ही, तो आप इसी ऑर्डर में याद करना, समझ में आया। ऊपर वाला जो है now the leaves are falling fast, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आएंगे। उसके बाद अगर ये याद हो गया तो एन एपिटाफ याद करना है, उसके बाद स्नेक याद करना है। तीन तो है ही हाईली इंपॉर्टेंट, लेकिन ये तीनों में से पहले कौन करना है आप इसी ऑर्डर में करेंगे जैसे लिखा हुआ है, है ना। चलिए अब मैं आपको बता रहा हूँ, एग्ज़ाम से पहले आपको अनाप शनाप की वीडियो लाइव क्लासेज नहीं देखनी है। बहुत सारे टीचर दो-दो घंटे लाइव पढ़ाएंगे, एक एक घंटे लाइव पढ़ाएंगे, आपको वो चीज़ें नहीं करनी है, अपना टाइम बर्बाद नहीं करना है लाइव क्लासेज में कि एक घंटे में तीस क्वेश्चन हो रहे हैं तो चालीस क्वेश्चन हो रहे हैं, ऐसे नहीं करनी है। आप सेल्फ स्टडी पे ध्यान दें, अपने नोट्स को ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें। जो भी नोट्स है, अगर आपने हमारा कोर्स जो नोट्स लिया है तो उसको बार-बार रिवीजन करें। एक ही सिल-, अपने सिलेबस को बार-बार रिवीजन करने से कोई टॉपर बनता है, ना कि अलग-अलग पढ़ते रहें ऐसे ही। तो आपको समय नहीं बर्बाद करना है। तो मैंने कम्युनिटी में या अपने टेलीग्राम चैनल पे बताया है कि एग्ज़ाम से पहले ये सारे वीडियोज देख लेना है। और याद रखना, ये बीस वीडियो ना, बीस वीडियो आपके एग्ज़ाम में से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आएगा, सबसे ज़्यादा, क्योंकि ये सारे सेलेक्टेड हैं और इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल एक एक क्वेश्चन मैंने छाट छाट कर करवाए हैं इन सारे वीडियोज में।
तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, Top 20 Videos, और इसका लिंक मैं आपको एक नंबर 1 2 3 ऐसे करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो वहाँ पे उसको क्लिक करके सारा वीडियो देख लेना, बिल्कुल देख ही लेना, बता रहा हूँ ना, तो समझ लो बातें। उसके बाद अगर आपने अभी तक guess paper नहीं लिया ना, किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, समय कम है, बिल्कुल कम समय बच रहा है, तो मेरा guess paper आप इसे ले लो। और ये मार्केट वाला guess paper नहीं है कि पूरी अनाप शनाप चीज़ें यहाँ पे जैसे तैसे कर दी गई है, ये बिल्कुल अपने लैंग्वेज में, बिल्कुल इजी लैंग्वेज में लिखी गई है। और यहाँ भी एक एक क्वेश्चन छाट छाट कर सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट दी गई है, तो ये क्विक रिवीजन में आपका काम आएगा। और अगर आपने इस guess paper को 3 से 4 बार ना अच्छे तरीके से पढ़ लिया, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपको 90 प्लस, जी हाँ 90 प्लस English में लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो आज तक इतना ही। Thank you for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।